Hello student, welcome back to my channel. Student, आज का हमारा टॉपिक है camera lucida. आइए देखते हैं। Camera lucida is a optical device, Latin word light chamber, 1806 by William Hardy Wollaston. Camera lucida एक optical device है जिसे लैटिन वर्ड light chamber से लिया गया है। 1806 में विलियम हार्डी वोलास्टन नामक साइंटिस्ट ने camera lucida को डिस्कवर किया था। When attached with a compound microscope helps drawing microscope images of object on paper. Camera lucida को कंपाउंड माइक्रोस्कोप में अटैच करके किसी भी ऑब्जेक्ट का डायग्राम पेपर में बनाया जाता है। स्टूडेंट, आप इस स्लाइड में जो इमेज देख रहे हैं वो camera lucida का ही इमेज है। नेक्स्ट है प्रिंसिपल। स्टूडेंट, camera lucida जो है इसका यूज़ मेनली पहले बहुत ही ज़्यादा होता था, लेकिन जब से मॉडर्न माइक्रोस्कोप आने लग गए तब से camera lucida का जो यूज़ है वो अब कम हो चुका है एंड जिसकी वजह से इसका जो प्राइस है वो भी अब बहुत ही कम हो चुका है। आपको मार्केट में या साइंटिफिक लैब में या साइंटिफिक की जो दुकानें हैं, शॉप्स है, वहाँ पे आपको लगभग 1500 टू 1600 के आसपास camera lucida जो है ईज़िली मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं principle. It's works on simple optical principle reflecting beam of light through a prism and a plane mirror. यह डिवाइस लाइट के बीम का prism and plane mirror में रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पे काम करता है। किस पे किस पे काम करता है? लाइट के बीम एंड लाइट के बीम एंड प्लेन मिरर में रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पे काम करता है। The microscope image of the object is reflected by the prism onto the plane mirror and therefrom the image is reflected on to the onto the plane paper. The observer moves the pencil on the lines.
of the image and draws a correct and faithful figure of the object on the paper. Object का माइक्रोस्कोपिक इमेज prism के द्वारा प्लेन मिरर पर रिफ्लेक्ट होता है और वही इमेज प्लेन मिरर के द्वारा प्लेन पेपर पे भी रिफ्लेक्ट होता है, जिससे जो ऑब्जर्वर है, जिसने उसको ऑब्जर्व किया है या कर रहा है, वो पेंसिल को उस डायग्राम में या इमेज में मूव करता है, जिससे एग्जैक्ट एंड फेथफुल फिगर हमको मिल जाता है। आप इसे इस डायग्राम से भी समझ सकते हैं। देखिए, आप यहाँ देख सकते हैं कि सामने खड़ा जो आपको व्यक्ति दिखाई पड़ रहा है, ये पर्सन जो है ये optical device पे क्या करता है, यहाँ से अपनी आँखों से इस मिरर में देखता है। एंड इसके साथ ही साथ देखिए, जब हम नॉर्मल माइक्रोस्कोप से जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हैं तो क्या होता है कि हमको माइक्रोस्कोप में पहले देखना पड़ता है, देन उसके बाद में हमको अपने कॉपी में या पेपर में हमको देखना पड़ता है, देन उसमें हमको डायग्राम बनाना पड़ता है। तो camera lucida का बेसिकली यूज़ कहाँ पे होता है, इसका यूज़ ऐसा होता है कि जिसकी वजह से आप अपनी आँखों से at a time, at a same time, ठीक है, एक ही समय पे आप कहाँ कहाँ देख सकते हैं। देखिए, आप एक ही समय पे सामने जो आपका ऑब्जेक्ट है आप उसको भी देख सकते हैं, है ना, एंड इसके साथ ही साथ आप कहाँ देख सकते हैं, पेपर पे देख सकते हैं। आप जब एक ही समय में दो चीज़ों को देखेंगे तो क्या हो जाएगा, एक तो इससे समय की बचत होती है, प्लस जो आपका डायग्राम है वो हिलेगा नहीं, आपको ऐसा नहीं फील होगा कि हाँ मैंने जैसे किसी भी ऑब्जेक्ट का जैसे यहाँ दिखाई पड़ रहा है, ठीक है, इस स्टैचू का जैसे आपने हेड बनाया तो हेड बनाने के बाद में उसके बॉडी का शेप कैसा है, यदि आप भूल गए, आपने देखा लेकिन आप पेपर में जैसे ही आप बनाने के लिए आए आप भूल गए, तो ऐसी गलती camera lucida से नहीं होती है। ऐसे में क्या होता है, जो रिफ्लेक्शन वो इमेज आपके पेपर में पड़ेगा वही इमेज का रिफ्लेक्शन जो पड़ेगा आप सेम टू सेम आप अपने पेपर में ड्रॉ करते जाएंगे। इसे अब देखते हैं parts of camera lucida. There are the three main part of a camera lucida. First the attachment ring, second the prism and third है द मिरर।
The attachment ring attaches the camera lucida with the body tube of the microscope. Camera lucida के अटैचमेंट रिंग माइक्रोस्कोप के बॉडी ट्यूब में अटैच होता है। The prism rest just above the eyepiece with the instrument is attached with the microscope. और prism आई पीस के जस्ट ऊपर अटैच होता है। The observer now view the image of the object under the microscope through the prism which reflects the image horizontally onto the plane mirror. इसी prism के through microscopic image plane mirror में रिफ्लेक्ट होता है। The plane mirror attached at the tip of an arm rotate and is set at an angle of 45 degree with references to the prism and the plane paper. और प्लेन मिरर जो है वो माइक्रोस्कोप के ट्यूब पर 45 डिग्री पे अटैच होता है, जिससे आप प्लेन पेपर पे ऑब्जेक्ट का जो रिफ्लेक्शन है वो देख सकते हैं एंड उसको करेक्टली ड्रॉ कर सकते हैं। अब आइए इसका जो प्रोसीजर है वो हम देखते हैं। इसका प्रोसीजर हम वीडियो के माध्यम से देखेंगे कि ये कैसे काम करता है। Then student, आप इस इमेज में देख सकते हैं कि सामने खड़ा जो व्यक्ति है उसके पास एक प्लेन पेपर है एंड वो एक डिवाइस में, एक optical device में अपनी आँखों से देख रहा है। अब ये जो optical device आपको दिखाई पड़ रहा है वो एक डिफरेंट टाइप का camera lucida ही है। जैसे आपने लैब में देखा होगा कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के माइक्रोस्कोप्स होते हैं, simple microscope, compound microscope, electron microscope. तो वैसा ही ये भी माइक्रो, ये भी camera lucida ही है। अब देखिए कैसे ये जो व्यक्ति है सामने बैठी हुई महिला का इमेज एग्जैक्ट हूबहू उस पेपर पे बनाता है। तो आइए इसको हम ये ये जो व्यक्ति है, सामने बैठी हुई महिला का इमेज जो है वो camera lucida में जो उसका आई पीस है, वहाँ वो देख रहा है। देखिए, सामने बैठी हुई महिला का जो रिफ्लेक्शन है, वो prism से होते हुए paper पे दिखाई दे रहा है। एंड ये जो व्यक्ति है, वो केवल क्या कर रहा है, paper में पड़ रहे सामने बैठी हुई महिला का जो इमेज है, जो उसका रिफ्लेक्शन है, वो paper में पड़ रहा है। एंड जो व्यक्ति है, वो केवल और केवल अपनी हाथों को उस महिला के रिफ्लेक्शन में घुमा रहा है, मूव कर रहा है अपनी हाथों को, जैसा कि हमने देखा। देखिए यहाँ पे भी सेम जो रिफ्लेक्शन पड़ रहा है उसमें ही पेंसिल को आपको क्या करना है, पेंसिल या पेन को आपको घुमाना है, जिससे आप हूबहू ऑब्जेक्ट के इमेज को बना सकते हैं। Thank you. I hope so you like it. Thank you.